हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अंजू। मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम मिले हैं, आज मैं आपसे बात करूँगी Poppy seeds के बारे में, जिसको कि हम Khuskhus भी बोलते हैं। और आप सभी को देखो कितनी गर्मियाँ हो रही हैं, मतलब गर्मी के मारे बुरा हाल हुआ हुआ है, बिना एसी के नहीं बैठा जा रहा है। लेकिन ये है Poppy seeds, मैं इसके बारे में बात कर रही हूँ, जो कि हमारा इंटरनल एसी है ये। इसको अगर हम पी लेंगे तो हमें हमारी बॉडी अंदर से मतलब बिल्कुल कूल हो जाएगी, बहुत ठंडक हमें प्रदान करता है ये Khuskhus. पुराने ज़माने में हमारी दादी नानी वगैरह और इसका बहुत इस्तेमाल करते थे, क्योंकि पहले ये सब कोल्ड ड्रिंक और ये तो चलता नहीं था, तो यही नेचुरल चीज़ों से हम लोग कूलिंग लेते थे, और ना एसी होते थे ना कूलर होते थे। तो Khuskhus की बात करूँ मैं, Poppy सीड की, तो इसके फ़ायदे तो आपने बहुत देखे होंगे, यूट्यूब पे बहुत चैनल पड़े हुए हैं, हर कोई बता रहा है कि क्या फ़ायदे हैं और किस कोई अफ़ीम या कुछ ऐसे उसके बीज हैं, ये ये सब आपने सब देखा होगा। लेकिन मेन क्या दिक्कत आती है कि इसको बनाना कैसे है, है ना। तो इसको बनाने की बात मैं करूँ तो इसको हम बनाएंगे, ये जो आप देख रहे हैं मैं पास से दिखाती हूँ, इसके बहुत बारीक बारीक दाने होते हैं, ये बहुत छोटे छोटे, राई के दाने से भी छोटे होते हैं ये। तो इनको हमें क्या करना है, मतलब कई लोग डायरेक्टली भिगो देते हैं, वो बिल्कुल नहीं करना है। इसको हम क्या करेंगे, पहले हम इसको ड्राई ही अपने मिक्सी के छोटे वाले जिसमें हम ग्राइंड करते हैं, मसाले वगैरह पीसते हैं, तो उसमें हम इसको ड्राई पीसेंगे, बिल्कुल कोई पानी नहीं, कोई भूनना नहीं है, कुछ नहीं करना है। इसको ड्राई पीस लिया और ड्राई पीसने के बाद फ्रेंड्स फिर हम क्या करेंगे, उसको एक या दो चम्मच जो पिसा हुआ पेस्ट है, मतलब ड्राई पाउडर है, उसको हम कटोरी में डाल के और सिर्फ उतना ही पानी डालेंगे, मतलब जितना हमारा ड्राई पाउडर तैयार हुआ है सिर्फ वो कवर हो जाए। मतलब हमें बहुत ज़्यादा ये नहीं, हमने डाले तो दो चम्मच हैं और कटोरी भर के ऊपर से पानी डाल दिया, नहीं, वो बिल्कुल नहीं करना है, उससे ये नहीं फूलेगी। यही इसकी ट्रिक है। आप कहेंगे ये क्या लॉजिक हुआ, लेकिन मेन लॉजिक कुछ भी आप कहो यही है। तो आप सिर्फ उतना ही पानी डालेंगे जितना कि ये पाउडर है, है ना। उसको रात भर हमने सोक कर लिया, रात भर नहीं तो पाँच छः घंटे दिन में भी अगर आप भिगो रहे हैं तो आप इसको भिगो देंगे, है ना। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको लेंगे और वैसे तो हम डालते हैं चारों मगज़, चार मगज़ में क्या आते हैं, खरबूजे के बीज, तरबूज के बीज और एक क्या ये पोस, ये हो गया Khuskhus हो गई, और एक दो और बीज हैं और मखाने भी हैं मतलब चार पांच चीज़ें ये आते हैं सारे बाज़ार में, रेडीमेड भी आने लगे हैं अब तो चारों मगज़ के उसके नाम से सेवन सीड्स करके और सब अलग से मैं पीछे लाई थी, आपको दिखाऊंगी किसी दिन। तो सेवन सीड करके वो उसकी बॉटल में पूरे आते हैं वो। तो हाँ, मैं क्या कह रही थी, वो सब ले लेंगे, उनको भी भिगो देंगे हम और फिर सारी चीज़ें ये लेके इसको जो हमने Poppy सीड को भिगोया है, चारों मगज़, हाँ उसमें बादाम भी रहते हैं, तो बादाम को अलग भिगोएंगे, ये भी ट्रिक है, ये ध्यान रखिएगा। बादाम अलग भिगोएंगे और बाकी सारे जो सीड्स हैं ये इनको अलग भिगोएंगे, है ना। फिर सारी चीज़ें मिक्सर में डाल करके सब इकट्ठे पीसेंगे और चीनी नहीं डालेंगे अगर आप वेट लूज़ कर रहे हैं तो। उसकी जगह हम वो जो धागे वाली कुज्जा मिश्री आती है वो डालेंगे, उसको कूट करके कल बत्ते में फिर उसका हम यूज़ करेंगे, ठीक है। और उसका पेस्ट बहुत अच्छे से फिर बन जाएगा, फिर आप उसको दूध में डालिए और अपना ड्रिंक हमारा रेडी है। और उसमें चाहें तो मखाने भी हम डाल सकते हैं, मखाने भी वेरी हेल्दी हैं, फाइबर, प्रोटीन, कैल्शियम रिच हैं। तो ये था मेरा <laughs> Poppy सीड के बारे में एक जवाब, क्योंकि ये चीज़ें ना मिलती नहीं हैं उस पर, यूट्यूब पे भी आप सर्च करेंगे तो कोई ऐसे बता बनाना नहीं बताएगा, वो बता देंगे, लेकिन ये जो इसको भिगोने का और ये है ड्राई पीसना है पहले, इस प्रोसीजर से अगर आप करेंगे तो आपका रिज़ल्ट बहुत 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 बेटर आएगा। और फ्रेंड्स, ये महीना गर्मियाँ बहुत चल रही हैं, टेम्परेचर कितना हाई जा रहा है, तो प्लीज़ ये ला करके आप ज़रूर बनाइए, बच्चों को दें, बड़ों को दें। और ये आपको हर ग्रॉसरी स्टोर पर मिल जाता है, किसी भी स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। और रेट की बात करूँ तो ये तकरीबन चार हज़ार रुपये किलो तक पड़ता है। ये मैंने लिया है, ये पचास ग्राम की पैकिंग है, काफ़ी चलता है क्योंकि बहुत थोड़ा ही डलता है ये। ये देखिए सब इसमें लिखा हुआ भी है। तो ये मैं लाई थी, हाँ अभी मैं बिग बाज़ार गई, सॉरी <laughs> मॉल में गई थी, बिग बाज़ार तो अब बंद हो गया, आपके यहाँ भी शायद बंद हुए होंगे। तो ये अब उसकी जगह जियो ने ले ली है। तो हमारे यहाँ जो मॉल है बिग बाज़ार बंद होकर के जियो मार्ट खुल गया है, वहाँ से आपको दिखाती हूँ। ये देखिए पीछे दिख रहा होगा, आ, ये बैग भर के लेकर के आई थी। चलो आपके साथ शेयर भी करती हूँ कि मैं और क्या लेकर के आई थी। तो ये देखिए मैं दिखाती हूँ, ये देखिए, एक तो मैं लेके आई थी ये, ये क्या है बेसिकली स्क्रब हैं और डिश वॉश के लिए होते हैं वैसे ये, लेकिन मैं आपको इसका बहुत अच्छा यूज़ बताऊँ एक, आ, मैं जो यूज़ करती हूँ इसका यूज़ है कि ये जो हम बाथरूम में वो रखते हैं साबुनदानी सोप रखने के लिए, तो इसको आप निकाल करके एक ये निकाल लिया, इसको उसमें सोप में, उसमें साबुनदानी में ऐसे रख लीजिए और इसके ऊपर सोप रखिए। तो आपका ना तो साबुनदानी गंदी होगी बिल्कुल भी, और जो भी है वो इसी के अंदर साबुन जाएगा। और जहाँ हम प्लेटफॉर्म रखते हैं या कोई भी हमने स्टैंड लगाया हुआ है वो भी बिल्कुल गंदा नहीं होता। आप ये ट्रिक आजमा के देखिएगा मेरी, मैं तो इसको बहुत यूज़ करती हूँ। अभी मेरे ख़त्म हो गए थे और ये क्या है ना, फिर वाश भी हो जाते हैं। इसको वाश करके धूप में रख दो, फिर मतलब दूसरे दिन दूसरा लगा लेती हूँ। जैसे ये चार का पैक है, ये है येलो, रेड, ब्लू और रेड दो हैं मतलब। तो इसको लगा करके एक एक दिन यूज़ कर लीजिए, अगले दिन दूसरा लगा दीजिए। तो मुझे तो ये चीज़ क्लीनिंग के मामले में बहुत अच्छी लगी कि मैं वो डिश वाश तो नहीं करती हूँ इससे, मतलब कभी करना हो वैसे मैं स्टील वूल ही उसके लिए यूज़ करती हूँ, लेकिन जब मैं इसको उस पर लगाती हूँ तो मेरा बाथरूम एकदम टॉप उसका क्लीन रहता है बिल्कुल। और जो भी साबुन है, पानी वगैरह कुछ भी जाता है, वो ये सोख कर लेता है और फिर इसको हम वाश करके धूप में सुखा के फिर अगेन इसको यूज़ कर सकते हैं। तो एक तो ये था, है ना। हाँ, और दिखाती हूँ, एक मैं ये लाई हूँ, ये देखिए फ्लैक्स सीड लाई हूँ। ये भी बहुत हेल्दी चीज़ है, प्लीज़ इसको ज़रूर अपनी डाइट में शामिल कीजिए। फाइबर रिच है और ये रोस्टेड है। ये देखिए मैं पास से दिखा देती हूँ। तो एक मैं ये लेकर के आई थी वहीं से, जियो मार्ट से। तो एक हो गई मेरी ये फ्लैक्स सीड जो मैं अपने ब्रेकफास्ट में इसको ज़रूर यूज़ करती हूँ, या इवनिंग में चाय से पहले या बाद में थोड़ा सा आधा चम्मच के करीब ये भी लेती हूँ। हम्म, एक ये हो गया। एंड what is this, हाँ एक मैं ये लाई थी स्ट्रेनर वहाँ से। आप भी कहेंगे कि हाँ, एक ये चीज़ मेरी फेवरेट है। वैसे चाहे इसमें थोड़ा प्रिजर्वेटिव है, अब किस चीज़ में प्रिजर्वेटिव नहीं है भाई, आप ही बताओ ना, किस किस चीज़ से बचेंगे हम। तो ये है लेमन जूस, ये देखिए ये है इसका फ्रेश एंड पोर का, है ना। तो ये इसका क्या फ़ायदा है, गर्मियाँ तो हैं ही, गर्मी तो हो ही रही है। अब लेमन भी कई बार सूख जाते हैं और या कई बार हम ला नहीं पाते, या मैं मोस्टली क्या है मैं बताऊँ आपको यूज़ करती हूँ, जैसे हम फ्रोज़न कॉर्न बनाते हैं ना, तो उसमें मैं ये डाल दे डाल लेती हूँ। तो कई बार लेमन भी नहीं है, तो ये बहुत काम की चीज़ है, ये आपके घर में ज़रूर ज़रूर से होना चाहिए, ठीक है। और एक मैं लाई थी ये हम्म, सेसमे कोकोनट की ये तिल चिक्की बोलते हैं जिसे, ये देखिए ये, क्योंकि तिल भी हमारी डाइट के लिए बहुत अच्छे हैं। मैं मोस्टली कोशिश करती हूँ कि हेल्दी चीज़ें ही खाऊं, जिससे थोड़ी सी हेल्थ मेंटेन रहे और अच्छा सा फील होता है। जब हम हेल्थ हमारी अच्छी रहती है, हम वेट अपना लूज़ कर रहे होते हैं, मेंटेन कर रहे होते हैं, तो एक कॉन्फिडेंस अलग ही आता है हमारे अंदर। तो एक हो गया ये, और ये मैं तिल फेस में अलग से भी लाई थी थोड़े से, जैसे मैं वाइट ढोकला बनाती हूँ या येलो ढोकला बनाती हूँ, कुछ भी बनाती हूँ तो गार्निशिंग ऊपर उसकी ड्रेसिंग के लिए मुझे ये बहुत अच्छे लगते हैं और वैसे भी हेल्दी चीज़ है। तो एक ये हो गया। ये तो लौंग है, लौंग गरम मसाले वगैरह में, पुलाव में, वेजिटेबल में बहुत यूज़ होती है। और हाँ, ये लाई थी मैं कोटू आटा, ये भी फाइबर रिच होता है। इसके भी अगर हम मतलब ग्लूटन फ्री होता है, ये भी वेट लॉस के लिए हमें ज़रूर यूज़ करना चाहिए। और ये तो व्रत में भी हमारे यूज़ हो जाता है। और ये चने का आटा है, ब्लैक वाले जो चने आते हैं, ये मैं गेहूं के आटे में मिक्स करके तब रोटी बनाती हूँ, क्योंकि गेहूं के आटे में ग्लूटन बहुत होता है, तो मिक्स आटे की ही मैं रोटियां बनाती हूँ, तो उसके लिए ये मुझे लगता है। बस अभी तो यही था, बाकी मैंने किचन में निकाल लिया होगा चीनी, दालें, ये वो, ये तो दुनिया भर की चीज़ें होती हैं। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा एक वीडियो जो कि मैंने आपके साथ शेयर करा कि ये सब मैंने कैसे बना लाए और क्या-क्या लाई हूँ। पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब भी कर देना प्लीज़। तभी हमारा भी आ, मतलब मोटिवेशन होता है ना कि जब आप लोग खुश होते हैं या कमेंट करते हैं, कुछ पूछते हैं, आपको अच्छा लगता है, तो हमारा मोटिवेशन दुगना बढ़ जाता है कि भाई अब हमें और ज़्यादा मेहनत से और हम आपके साथ अच्छी जानकारी, मतलब ऐसी फालतू नहीं, कुछ भी अच्छा जो हमें अच्छा लगता है और हम उसको सर्च करते हैं तो उसके बाद जो रिज़ल्ट आता है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे, बाय बाय।